और इस वक्त की बड़ी खबर, mumbai से सटे ठाणे में Uddhav Thackeray के काफिले पर कुछ लोगों ने गोबर, टमाटर, नारियल और चूड़ियाँ फेंकी हैं। इस मामले में 20 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। बताया जा रहा है कि कल महाराष्ट्र के बीड जिले में raj thackeray की रैली में शिवसेना उद्धव गुट के लोगों पर सुपारी फेंकने के आरोप लगे थे, जिसके बाद आज Uddhav Thackeray के काफिले पर गोबर टमाटर फेंके गए हैं। ऐसे में raj thackeray की पार्टी के कार्यकर्ताओं पर उद्धव के काफिले पर हमले के आरोप लग रहे हैं।
कल हमने देखा कि महाराष्ट्र के बीड़ में raj thackeray के एक काफिले के ऊपर कथित तौर पर मराठा समुदाय और इसके अलावा शिवसेना Uddhav Thackeray गुट के कुछ कार्यकर्ताओं द्वारा सुपारी फेंकी गई और उसके बाद आज महाराष्ट्र के थाने में एक सभा आयोजित की जाती है Uddhav Thackeray के तरफ से। यहाँ पर उनके पदाधिकारियों का एक सम्मेलन होता है और उस सम्मेलन में आपको बताएँ कि कुछ मनसे कार्यकर्ताओं द्वारा कथित तौर पर चूड़ियां और काफिले के ऊपर कुछ इसके अलावा नारियल फेंके गए। आप इस वक्त तस्वीरों में देखिए कि कुछ चूड़ियां आपको यहाँ पर गिरी हुई नजर आएंगी। इसके अलावा बहुत से जो चूड़ियां यहाँ गिरी हुई थी फिलहाल उन्हें पुलिस उठाकर फेंक चुकी है। आपको फिलहाल अगर बताएं तो इस पूरे घटनाक्रम में पुलिस ने लगभग 20 से अधिक लोगों को डिटेन किया है और उनके ऊपर औपचारिक रूप से कानूनी प्रक्रिया की जा रही है। आपको बताएं कि ये पूरा घटनाक्रम कुछ इस प्रकार है कि कल मनसे कार्यकर्ताओं द्वारा कुछ बीड़ में जिस तरह से सुपारी फेंकी गई raj thackeray के ऊपर, उसके बाद आज नाराज मनसे कार्यकर्ताओं ने आपको बता दें कि Uddhav Thackeray के काफिले के ऊपर टमाटर फेंका।
महाराष्ट्र में गोबर पॉलिटिक्स हो रही है, सही सुन रहे हैं आप। गोबर, गोबर मतलब कोई गोबर को लेकर के कोई ये नहीं कि कोई आंदोलन चल रहे हो, गोबर फेंका जा रहा है एक दूसरे पे, गोबर फेंका जा रहा है मित्रों। यस, शुरुआत हुई थी mns के जो चीफ है raj thackeray, raj thackeray बीड में थे और वहां पर उनका काफिला गुजर रहा था, इनके ऊपर सुपारी टमाटर फेंक दिया गया इनके काफिले के ऊपर।
सुपारी।
आरोप लगा कि ये उद्धव गुट ने कराया है, Uddhav Thackeray के लोगों ने कराया है। अब बदला लेना था raj thackeray के लोग कैसे पीछे छूट जाते। अब ठाणे शहर में Uddhav Thackeray का काफिला चल रहा था तो इनके ऊपर नारियल और चूड़ियां फेंकी गई और कुछ लोगों का कहना है कि गोबर भी था उसमें, ये ये फेंका गया था। ये तो भाई भाई की लड़ाई चल, कार्यकर्ताओं की लड़ाई है कि भाई भाई की लड़ाई है?
देखिए, अभी तो भाई भाई की लड़ाई तो पहले से थी, अब चूंकि बहुत लंबे समय बाद राज ठाकरे राजनीति में सक्रिय हुए, जिस तरीके से वो जिस तरीके से वो दिल्ली आकर अमित शाह से मिले, जिस तरीके से वो अब लोकसभा चुनाव में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का समर्थन किया, विधानसभा चुनाव में ये कहा जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ने की स्थिति में है।
हम्म ये, ये विजुअल रखिए, विजुअल दिखा दीजिए ना।
देखिए, raj thackeray में सुपारी फेंकी गई थी raj thackeray की बीड़ में।
अच्छा,
सुपारी का मतलब कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से सुपारी ले ली है कांग्रेस को, राष्ट्रवादी कांग्रेस को हराने की।
ले ली है। अच्छा।
अच्छा,
सुपारीबाज नेता है raj thackeray, तो इसलिए उनके ऊपर सुपारी फेंकी गई। तो raj thackeray ने कहा था कि भाई आप मेरे पे सुपारी फेंक रहे हो, मेरे बच्चे कल Uddhav Thackeray पे क्या फेंकेंगे इसकी मैं जिम्मेदारी नहीं ले सकता।
अच्छा,
यह बात mns कार्यकर्ताओं के पास पहुंची और जब Uddhav Thackeray ठाणे के गडकरी सभागृह में भाषण देने गए तो वह mns के कार्यकर्ता घुस गए, फिर वहां उन्होंने टमाटर फेंका, जब बाहर निकले तो वहां उनकी गाड़ी के ऊपर कुछ कार्यकर्ताओं ने गोबर फेंका। तो अब ये महाराष्ट्र की राजनीति में चूड़ियां भी फेंकी है।
चूड़ियां भी फेंकी हैं, चूड़ियां।
ये शुरुआत हो गई है कि अब महाराष्ट्र की राजनीति किस दिशा में जाएगी, ये तो अभी शुरुआत हुई है। मुझे लग रहा है जिस तरह से चुनाव आएंगे अब ये लड़ाई सिर्फ raj thackeray बनाम,
कौन सी पार्टी का कार्यकर्ता ज्यादा उद्दंड है उसकी लड़ाई हो रही है।
वो तो स-, स-, सबको मालूम है कि raj thackeray के ज्यादा उद्दंड है, क्योंकि उन्हें पता है उनकी राजनीति और raj thackeray की उद्दंडता की राजनीति रही है और वो हमेशा करते रहे।
अच्छा,
उत्तर भारतीयों को पीटने में सबसे आगे mns आगे रहता है और गर्व से कहते हैं कि उत्तर भारतीयों को अगर कोई पीटता है तो महाराष्ट्र निर्माण सेना पीटती है। अब चूंकि भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़ना है तो अब उन्होंने उत्तर भारतीयों को निशाने पे कम लिया है, अब वो raj thackeray के uddhav thackeray निशाने पर आ गए, तो ये लड़ाई बढ़ेगी अभी। और अभी तो कल ये भी यार
raj thackeray कुछ राजनीतिक मतलब वजूद वैसा उस लेवल पर रखते हैं कि किसी को बढ़ा, किसी को कुछ, कुछ दिलवा दें चुनाव में या किसी का कोई नुकसान कर दें।
देखिए, raj thackeray का एक ही विधायक है जो कल, कल्याण ग्रामीण से आता है। raj thackeray की हैसियत डेढ़ से दो परसेंट से ज्यादा की नहीं है। raj thackeray इस बात को जानते हैं। अब raj thackeray को लग रहा है कि अगर मैं भारतीय जनता पार्टी से जुड़ जाऊंगा और कुछ सीटें मिल जाएगी तो पांच दस सीटें मैं जीत सकता हूं, उसके बाद बीएमसी चुनाव होंगे, बीएमसी चुनाव में गठबंधन करूंगा, कुछ सीटें जीत लूंगा, तो एक राजनीतिक रूप से मेरी विधानसभा में और कॉर्पोरेशन का अंदर एक उपस्थिति दर्ज हो जाएगी।
उससे थोड़ा सा मदद मिल जाएगी ना।
और राजनीतिक रूप से सक्रिय होना है raj thackeray को, या तो अपने भाई के साथ वापस जाते या भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते या एकनाथ शिंदे के साथ जाते, तो उन्होंने अपनी लाइन तय कर ली है कि अब मैं भाई के पास लौट के नहीं जाऊंगा, अब मैं भारतीय जनता पार्टी के साथ राजनीति करने वाला हूं।
ठीक, चलिए, ये महाराष्ट्र की राजनीति की भी बात हो।
और इस वक्त की बड़ी खबर, mumbai से सटे ठाणे में uddhav thackeray के काफिले पर कुछ लोगों ने गोबर, टमाटर, नारियल और चूड़ियां फेंकी हैं। इस मामले में 20 से ज्यादा लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। बताया जा रहा है कि कल महाराष्ट्र के बीड जिले में raj thackeray की रैली में शिवसेना उद्धव गुट के लोगों पर सुपारी फेंकने के आरोप लगे थे, जिसके बाद आज uddhav thackeray के काफिले पर गोबर टमाटर फेंके गए हैं। ऐसे में raj thackeray की पार्टी के कार्यकर्ताओं पर उद्धव के काफिले पर हमले के आरोप लग रहे हैं।
कल हमने देखा कि महाराष्ट्र के बीड़ में raj thackeray के एक काफिले के ऊपर कथित तौर पर मराठा समुदाय और इसके अलावा शिवसेना uddhav thackeray गुट के कुछ कार्यकर्ताओं द्वारा सुपारी फेंकी गई और उसके बाद आज महाराष्ट्र के थाने में एक सभा आयोजित की जाती है uddhav thackeray के तरफ से। यहाँ पर उनके पदाधिकारियों का एक सम्मेलन होता है और उस सम्मेलन में आपको बताएं कि कुछ मनसे कार्यकर्ताओं द्वारा कथित तौर पर चूड़ियां और काफिले के ऊपर कुछ इसके अलावा नारियल फेंके गए। आप इस वक्त तस्वीरों में देखिए कि कुछ चूड़ियां आपको यहाँ पर गिरी हुई नजर आएंगी। इसके अलावा बहुत से जो चूड़ियां यहाँ गिरी हुई थी फिलहाल उन्हें पुलिस उठाकर फेंक चुकी है। आपको फिलहाल अगर बताएं तो इस पूरे घटनाक्रम में पुलिस ने लगभग 20 से अधिक लोगों को डिटेन किया है और उनके ऊपर औपचारिक रूप से कानूनी प्रक्रिया की जा रही है। आपको बताएं कि ये पूरा घटनाक्रम कुछ इस प्रकार है कि कल मनसे कार्यकर्ताओं द्वारा कुछ बीड़ में जिस तरह से सुपारी फेंकी गई raj thackeray के ऊपर, उसके बाद आज नाराज मनसे कार्यकर्ताओं ने आपको बता दें कि uddhav thackeray के काफिले के ऊपर टमाटर फेंका।
महाराष्ट्र में गोबर पॉलिटिक्स हो रही है, सही सुन रहे हैं आप। गोबर गोबर मतलब कोई गोबर को लेकर के कोई ये नहीं कि कोई आंदोलन चल रहे हो, गोबर फेंका जा रहा है, एक दूसरे पे गोबर फेंका जा रहा है मित्रों। यस, शुरुआत हुई थी mns के जो चीफ है raj thackeray. raj thackeray बीड में थे और वहां पर उनका काफिला गुजर रहा था, इनके ऊपर सुपारी टमाटर फेंक दिया गया इनके काफिले के ऊपर।
सुपारी।
आरोप लगा कि ये उद्धव गुट ने कराया है, Uddhav thackeray के लोगों ने कराया है। अब बदला लेना था raj thackeray के लोग कैसे पीछे छूट जाते हैं। अब ठाणे शहर में Uddhav thackeray का काफिला चल रहा था तो इनके ऊपर नारियल और चूड़ियां फेंकी गई और कुछ लोगों का कहना है कि गोबर भी था उसमें, ये ये फेंका गया था। ये तो भाई भाई की लड़ाई चल, कार्यकर्ताओं की लड़ाई है कि भाई भाई की लड़ाई है?
देखिए, अभी तो भाई भाई की लड़ाई तो पहले से थी, अब चूंकि बहुत लंबे समय बाद राज ठाकरे राजनीति में सक्रिय हुए, जिस तरीके से वो जिस तरीके से वो दिल्ली आकर अमित शाह से मिले, जिस तरीके से वो अब लोकसभा चुनाव में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का समर्थन किया, विधानसभा चुनाव में ये कहा जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ने की स्थिति में है।
हम्म ये, ये विजुअल रखिए, विजुअल दिखा दीजिए ना।
देखिए, raj thackeray में सुपारी फेंकी गई थी raj thackeray की बीड़ में।
अच्छा।
सुपारी का मतलब कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी से सुपारी ले ली है, कांग्रेस को, राष्ट्रवादी
ले ली है।
अच्छा।
कांग्रेस को हराने की।
अच्छा।
सुपारीबाज नेता है raj thackeray, तो इसलिए उनके ऊपर सुपारी फेंकी गई। तो raj thackeray ने कहा था कि भाई आप मेरे पे सुपारी फेंक रहे हो, मेरे बच्चे कल Uddhav thackeray पे क्या फेंकेंगे इसकी मैं जिम्मेदारी नहीं ले सकता।
अच्छा।
यह बात mns कार्यकर्ताओं के पास पहुंची और जब Uddhav thackeray ठाणे के गडकरी सभागृह में भाषण देने गए तो वह mns कार्यकर्ता घुस गए, फिर वहां उन्होंने टमाटर फेंका। जब बाहर निकले तो वहां उनकी गाड़ी के ऊपर कुछ कार्यकर्ताओं ने गोबर फेंका। तो अब ये महाराष्ट्र की राजनीति में चूड़ियां भी फेंकी है।
चूड़ियां भी फेंकी हैं, चूड़ियां।
ये शुरुआत हो गई है कि अब महाराष्ट्र की राजनीति किस दिशा में जाएगी, ये तो अभी शुरुआत हुई है। मुझे लग रहा है जिस तरह से चुनाव आएंगे अब ये लड़ाई सिर्फ raj thackeray बनाम,
कौन सी पार्टी का कार्यकर्ता ज्यादा उद्दंड है उसकी लड़ाई हो रही है।
वो तो सबको मालूम है कि raj thackeray के ज्यादा उद्दंड है, क्योंकि उन्हें पता है इनकी राजनीति और raj thackeray की उद्दंडता की राजनीति रही है और वो हमेशा करते रहे।
अच्छा।
उत्तर भारतीय को पीटने में सबसे आगे mns आगे रहता है और गर्व से कहते हैं कि उत्तर भारतीय को अगर कोई पीटता है तो महाराष्ट्र निर्माण सेना पीटती है। अब चूंकि भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़ना है तो अब उन्होंने उत्तर भारतीय को निशाने पर कम लिया है, अब वो raj thackeray के Uddhav thackeray निशाने पर आ गए, तो ये लड़ाई बढ़ेगी अभी। और अभी तो कल ये भी यार
raj thackeray कुछ राजनीतिक मतलब वजूद वैसा उस लेवल पर रखते हैं कि किसी को बढ़ा, किसी को कुछ कुछ दिलवा दें चुनाव में या किसी का कोई नुकसान कर दें।
देखिए, raj thackeray का एक ही विधायक है जो कल, कल्याण ग्रामीण से आता है। raj thackeray की हैसियत डेढ़ से दो परसेंट से ज्यादा की नहीं है। raj thackeray इस बात को जानते हैं। अब raj thackeray को लग रहा है कि अगर मैं भारतीय जनता पार्टी से जुड़ जाऊंगा और कुछ सीटें मिल जाएगी तो पांच दस सीटें मैं जीत सकता हूं, उसके बाद बीएमसी चुनाव होंगे, बीएमसी चुनाव में गठबंधन करूंगा, कुछ सीटें जीत लूंगा, तो एक राजनीतिक रूप से मेरी विधानसभा में और कॉर्पोरेशन का अंदर एक उपस्थिति दर्ज हो जाएगी।
उससे थोड़ा सा मदद मिल जाएगी ना।
और राजनीतिक रूप से सक्रिय होना है raj thackeray को, या तो अपने भाई के साथ वापस जाते या भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते या एकनाथ शिंदे के साथ जाते, तो उन्होंने अपनी लाइन तय कर ली है कि अब मैं भाई के पास लौट के नहीं जाऊंगा, अब मैं भारतीय जनता पार्टी के साथ राजनीति करने वाला हूं।
ठीक, चलिए, ये महाराष्ट्र की राजनीति की भी बात हो गई।